हम ज्योति जी को जानते ही नहीं है, कौन है भाई ये? हम तो पवन जी से उनको जाने हैं ना कि वो पवन जी की बीवी थी। ज्योति कौन? हम नहीं जानते उनको।
कुछ कलाकार ऐसे भी थे जो बोलते थे कि ज्योति सिंह को हम नहीं जानते, ये नहीं करते, वो नहीं करते। बताइए, ज्योति सिंह को नहीं जानते मतलब pawansingh को जान रहे हो, pawansingh के साथ स्टेज शो कर रहे हो, pawansingh के बदौलत दो वक्त का रोटी खा रहे हो और ज्योति सिंह को नहीं जानते। तो ऐसे ऐसे भी <clears throat> कलाकार हैं इस दुनिया में, इस धरती पे। तो भगवान उनको सद्बुद्धि दे। हम तो यही चाहेंगे कि किसी का घर ना तोड़ें, किन्हीं का घर हो सके तो बसाने का प्रयास करें।
anupmayadav को काफ़ी झटका लगा है ऐसा कहा जा रहा है और anupmayadav बहुत हैवी बर्बाद हुई pawansingh के चक्कर में पड़।
देखिए, जो गलत लोग जो होते हैं ना, जो गलत लोग होते हैं, वो गलत लोग का दौर बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता। गलत लोगों का दौर बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता, आप इतना जान जाइए। कभी भी <clears throat> जो शकुनी मामा का जो रोल निभाते हैं वो दोनों तरफ से पीसे जाते हैं, आप इतना जान जाइए।
हम्म।
ये <clears throat> क्या क्या सुन रहे थे पहले, पवन भैया, फिर सुनने में आया पवन जी, फिर सुनने में आया प-, पवन बॉस, फिर सुनने में आया I love you boss.
हेलो।
गलत बात है, किसी का घर बर्बाद करके और उसके घर में एंट्री करने का प्लान करना, साजिश करना, ऊपर वाले के लाठी में बहुत ताकत होती है, बहुत ताकत होती है। pawansingh का मजाक उड़ा करके pawansingh के घर में घुसने का प्रयास कर रहे थे, जो भी लोग कर रहे थे, आपकी जीवन वैसे ही बर्बाद हो जाएगी अगर आप अभी से भी नहीं सुधरे तो।
हम्म। pawansingh से बहुत दिन आपने <laughs> लड़ाई, हमेशा हर बात पर उनका आपने टिप्पणी कटाक्ष किया है, लेकिन ये ज्योति सिंह और pawansingh के मामले में आप क्या कहना चाहेंगे? दोनों जिस तरीके से एक हुए हैं, बिना कोई फैसला दूसरे के पंचायती कराए हुए अपने आप से दोनों फैसला उन्होंने लिया। तो
देखिए, pawansingh बड़े भाई हैं, हम सब दिन उनका सम्मान किए हैं, हर दिन सम्मान किए हैं उनका, बहुत ही दिल के बहुत अच्छे आदमी हैं। हाँ, अ, होता है, कभी-कभी आप गलत संगति में जब पड़ जाते हैं, कुछ लोग आपके इर्द गिर्द जब गलत लोग पड़ जाते हैं तो हो जाता है कुछ जो डिसीजन जो अच्छा लेना चाहिए वो आप नहीं ले पाते हैं।
हम्म।
लेकिन अभी जो वर्तमान में जो उन्होंने डिसीजन लिया है ज्योति सिंह जी को अपने जीवन में वापस लाने का, बहुत बहुत मुझे अच्छा लगा और इसके लिए ब-, बहुत बहुत बधाई हो उन्हें। अ, क्योंकि, अ, क्या है ना कि गलतियों से बाहर निकल जाना एक बहुत महान लोगों का काम होता है। गलती अक्सर इंसान से होती है, लेकिन उस गलती, अ, को, अ, भुला करके फिर से सही रास्ते पे आ जाना एक अच्छे इंसान की निशानी है।
हम्म।
और इसमें हम दोनों लोगों को बधाई देंगे, अ, ज्योति जी को भी बधाई देंगे, पवन जी को भी बधाई देंगे। आप लोग ऐसे ही खूब खुश रहिए। और जो है ना, जो अगल बगल का जो बहुत सारा जो लोग है, जिसका कोई, कोई जिसका वैल्यू नहीं है, कुछ जिसका कोई वैल्यू नहीं है आपके जीवन में, उसका कोई स्थान नहीं है, ना उसने कभी आपके जीवन को कुछ सुधारने का प्रयास किया या ना तो संवारने का प्रयास किया। और वो लोग बिना मतलब का कोई, अ, ज्योति जी पे टिप्पणी करते रह-, रहता है कि उसको नहीं जानते, ये नहीं करते, वो नहीं करते। कोई लोग पवन जी को समझाते रहता है बिना मतलब के।
बिना फीस के वकील बनते रहता है। ऐसे लोगों से बचिए। आप लोग एक लेवल पे हैं, एक लेवल पे हैं। आप बहुत सारे जो हमारे जो कलाकार बंधु हैं उनके लिए आप इंस्पायरेशन हैं। तो आप अपनी इम्पोर्टेंस को समझिए, अपनी ग्रेविटी को समझिए। और ज्योति जी से भी मैं कहना चाहूँगा कि आप कोई आम इंसान की पत्नी नहीं हैं, इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। आप एक सुपरस्टार की पत्नी हैं। एक सुपरस्टार का जीवन जो होता है ना, एक आम इंसान से अलग होता है।
हम्म।
जो आप जो हमेशा जो कहती हैं कि समय नहीं दे पाना, ये नहीं दे पाना, तो एक आम आदमी के लिए क्या होता है कि इसे परिवार तक मामला सिमटता है, गांव तक सिमटता है, लेकिन एक सुपरस्टार के लिए पूरा देश जो होता है ना, उनसे उम्मीद लगा करके रखता है।
हम्म।
अब जैसे आप जैसे मीडिया बंधु भी उम्मीद लगाते हैं कि बाहर निकलें, दो शब्द हमारे लिए भी बोलें, तो ताकि हम एक जो अपने क्वेश्चन के ज़रिए उनकी जो भावनाएं हैं वो जनता तक पहुंचाएं। हम हमारे जैसे लोग भी चाहते हैं, जो पॉलिटिकल लोग हैं वो लोग भी चाहते हैं कि हाँ वो भी कुछ आगे आएँ, कुछ बोलें, कुछ करें। तो एक सुपरस्टार की ज़िंदगी जो होती है ना, अगर उनकी पत्नी, उनके परिवार सोचेंगे कि आम ज़िंदगी की तरह माने रहे या आम लोगों की तरह व्यवहार करें, तो ऐसा हो नहीं पाता है।
अच्छा भैया, एक सवाल है कि pawan singh और ज्योति सिंह मामले में तो आपने ज्योति सिंह का बढ़ चढ़ के साथ भी दिया, pawan singh से विवाद हुआ तो हुए हुए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके मैं नीति को सम्मान करता हूँ, आपने बहुत उन, उनके लिए ही अच्छा कहा था, लेकिन अब pawan singh ज्योति सिंह जब एक नहीं हो रहे थे तो उन पर उन पर आरोप लगाए जा रहे थे कि ज्योति सिंह सिगरेट पीती है, बहुत सारी चीज़ पीती है, लेकिन अब पवन ज्योति दोनों एक हो गए तो अब आरोप लगाया जा रहा है कि pawan singh लाइव आकर क्यों नहीं बताएं, पोस्ट क्यों नहीं कहे, मैंने कि अपने घर का pawan singh हर एक चीज़ पब्लिक के बीच में रखे तो ही सही होगा क्या?
नहीं नहीं, ये जो भी लोग ऐसा कह रहे हैं, ये लोग हाँ, जो, जो, जो भी लोग कह रहे हैं ऐसा, ये लोग क्या pawan singh के एडवाइज़र हैं क्या?
नहीं, हम लोग नहीं, कुछ लोग कह रहे हैं। हम्म।
ये लोग pawan singh के मालिक हैं क्या? pawan singh को जीवन में क्या करना है क्या नहीं करना है, ये उनके परिवार वाले बताएंगे ना।
जी। जी बिल्कुल।
ये ये थर्ड पर्सन कहने वाले कौन होते हैं? ये गलत बात है। अब पहले भी हमने हमने पवन जी का कटाक्ष भी किया, जहाँ जहाँ मुझे लगा कि वो गलत हैं, हमने कटाक्ष भी किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक छोटे भाई होने के नाते हमने अपने बड़े भाई को सम्मानपूर्वक कहीं पे डांटते हुए भी, कहीं पे सम्मान देते हुए भी समझाने का प्रयास किया कि आप गलत रास्तों पे नहीं जाएं, आप प्रयास करें कि अपने जीवन को सुधारें।
हम्म।
क्योंकि ये लोग आप जो कमेंट जो कर रहे थे कि सिगरेट पीते हैं या वो लोग पीते हैं, क्या पीते हैं, वो आखिर किन के बारे में बोल रहे हैं? वो pawan singh की पत्नी के बारे में बोल रहे हैं।
बिल्कुल।
इस बात को समझना पड़ेगा। उनके बारे में बोल रहे थे जिनको pawan singh ने उनकी मांग में सिंदूर दिया है, जिनको अपने जीवन में जगह दिया है।
जी बिल्कुल।
तो ये लोग कभी भी ये जो चंगू मंगू टाइप के जो लोग हैं ना, ये लोग कभी भी सिर्फ अपने लिए किसी का भी, किसी को बलि का बकरा बना सकते हैं।
हम्म।
ये लोग कभी भी pawansingh को सही में कभी प्यार नहीं किए। ये लोग जो है, ये लोग कभी भी pawansingh के हित के बारे में नहीं सोचे। ये लोग सिर्फ इनका चैनल कैसे चलेगा, इनकी टीआरपी कैसे गेन होगी, बस इससे मतलब है। न तो इनको pawansingh से मतलब था, न तो इनको pawansingh के जो फैन फॉलोइंग है उससे मतलब था, न तो इनको pawansingh के परिवार से मतलब था, न pawansingh के जीवन से मतलब था, न ज्योति सिंह से मतलब था। ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी टीआरपी के लिए pawansingh और ज्योति सिंह को बदनाम कर रहे थे।
दोनों चाह रहे थे कि दोनों एक ना हो।
ये लोग, ये लोग के सीने पे तो अब सांप लौट गया होगा। ये जो ज्योति सिंह और pawansingh के मुद्दे पे जो अपनी टीआरपी गेन कर रहे थे, जो कुछ भी बोले जा रहे थे, हमने तो यहाँ तक हम हमने सुना है कि कुछ कलाकार ऐसे भी थे जो बोलते थे कि ज्योति सिंह को हम नहीं जानते, ये नहीं करते, वो नहीं करते।
हम्म।
बताइए, ज्योति सिंह को नहीं जानते मतलब pawansingh को जान रहे हो, pawansingh के साथ स्टेज शो कर रहे हो, pawansingh के बदौलत दो वक्त का रोटी खा रहे हो और ज्योति सिंह को नहीं जानते।
जी।
तो ऐसे ऐसे भी <clears throat> कलाकार हैं इस दुनिया में, इस धरती पे। तो भगवान उनको सद्बुद्धि दे। हम तो यही चाहेंगे कि किसी का घर ना तोड़ें, किन्हीं का घर हो सके तो बसाने का प्रयास करें, किन्हीं के जीवन को बर्बाद ना करें।
अच्छा, एक सवाल आपने बहुत ही अच्छा बात ही छेड़ दिया, तो भैया इस पर मैं आ जाता हूँ। anupmayadav pawansingh की बोलती हैं, ज्योति सिंह, ज्योति सिंह को बोलती हैं कि pawansingh की पत्नी थी, हम नहीं जानते उनको ज्योति सिंह को, और बहुत सारे उन्होंने डांट लगाई थी।
पानी दीजिएगा।
anupmayadav एक कलाकार होकर और pawansingh की पत्नी को बहुत अनाप शनाप बोली थी, इसको लेकर अ, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, किसी भी कलाकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। ये लोग कलाकार हो ही नहीं सकते। कलाकार दिल के बहुत सॉफ्ट होते हैं। कलाकार दो दिलों को जुड़वाते हैं, बिखरे हुए रिश्ते को संवारते हैं।
हम्म, हम्म,
कलाकार बिखरे हुए रिश्ते को और चूर चूर नहीं करते, ठीक है ना। तो ये लोग अपने फ़ायदे के लिए, अपने फ़ायदे के लिए <clears throat> इन कलाकारों से pawansingh को क्या फ़ायदा होगा? pawansingh को किसी नाम की ज़रूरत है क्या? वो परिचय के मोहताज हैं क्या?
बिल्कुल नहीं।
लेकिन ये कलाकार लोग pawansingh के साथ खड़ा होकर के और अपना नाम बनाते हैं।
उनका
दस जगह पोस्ट करेंगे कि आज हम pawansingh के साथ खड़े हैं, आज हम खेसारी लाल यादव के साथ खड़े हैं, है ना।
हम्म,
तो ये लोग, अरे भाई, जिस, जिसके साथ खड़े हो, जिस इंसान के साथ, उस इंसान के जीवन को भी तो कम से कम अच्छा नहीं कर सकते तो खराब भी तो मत करो।
बिल्कुल।
क्या pawansingh नहीं चाहते थे कि उनका जीवन अच्छा हो? वो भी चाहते थे। तो यही चंद लोगों के वजह से <clears throat> ज्योति जी और पवन जी के बीच दूरियां आई थी। कुछ गलती पवन जी की भी थी, कुछ गलती ज्योति जी की भी थी। हम आज भी बोलते हैं, ऐसा नहीं कि पवन जी की गलती नहीं थी, या ऐसा, ऐसा नहीं है कि ज्योति जी की गलती नहीं थी।
हम्म,
ज्योति जी को क्या मतलब था बीच में फलाने से कॉल पे बात करने का कि ऐसे कैसे करता है, ऐसे कैसे करता है। पवन जी को क्या मतलब था तो कहने का मतलब कि सब कुछ हटा करके <clears throat> आप प्रयास ये कीजिए कि आपका जीवन जो है, अब आप उस लेवल पे आ गए हैं जहाँ पे एक शब्द जुड़ता है लीजेंड।
जी।
तो लीजेंड ऑफ भोजपुरी इंडस्ट्री का जब आएगा ना लिस्ट, उसमें एक pawan singh का भी नाम आएगा, बहुत सम्मानपूर्वक से आएगा। तो अब उस लीजेंडरी जो आपका जो आयाम है उसको अब दागदार मत होने दीजिए। और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके अग्रिम जीवन के लिए। जीवन में आपने बहुत कुछ पाया है, बहुत कुछ खोया है, लेकिन अब जो आपकी जो निजी जो जीवन है उसमें कुछ आप नहीं खोइए। हम तो भगवान से ही कामना करते हैं, आप सदा बढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का जो भी आपने लक्ष्य हासिल सोचा होगा वो आप हासिल कीजिए।
भैया एक सवाल है कि pawansingh जिस तरीके से जो फैसला लिए हैं ऑटोमेटिक वही फैसला वो लेते हैं। दोनों परिवार तो एक हो गए उन लोग, लेकिन anupmayadav को काफ़ी झटका लगा है ऐसा कहा जा रहा है और anupmayadav बहुत हैवी बर्बाद हुई pawansingh के चक्कर में पड़।
देखिए, जो गलत लोग जो होते हैं ना, जो गलत लोग होते हैं वो गलत लोग का दौर बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता। गलत लोगों का दौर बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता, आप इतना जान जाइए। कभी भी <clears throat> जो शकुनी मामा का जो रोल निभाते हैं वो दोनों तरफ से पीसे जाते हैं, आप इतना जान जाइए।
हम्म।
ये <clears throat> क्या क्या सुन रहे थे पहले, पवन भैया, फिर सुनने में आया पवन जी, फिर सुनने में आया प-, पवन बॉस, फिर सुनने में आया I love you boss.
I love you.
गलत बात है, किसी का घर बर्बाद करके और उसके घर में एंट्री करने का प्लान करना, साजिश करना, ऊपर वाले के लाठी में बहुत ताकत होती है, बहुत ताकत होती है। pawansingh का मजाक उड़ा करके pawansingh के घर में घुसने का प्रयास कर रहे थे, जो भी लोग कर रहे थे,
हम्म।
आपकी जीवन वैसे ही बर्बाद हो जाएगी अगर आप अभी से भी नहीं सुधरे तो।
जी।
pawansingh भोला भाला इंसान, उस इंसान को कुछ भी माने कि, किसी भी तरीके से कुछ यूज कर लोगे। हम <clears throat> यहाँ पे धन्यवाद देते हैं deepaksingh जी को, धन्यवाद देते हैं अमित जी को, या उनके जो टीम के जो मेन जो मेंबर हैं, धन्यवाद देते हैं उनके परिवार के लोगों को, पवन जी के परिवार के लोगों को धन्यवाद हम देते हैं ज्योति जी के परिवार के लोगों को, राम बा-, राम बाबू सिंह जी को, या उनके जो भाई के जो, जो भी हैं लोग, उनको धन्यवाद देते हैं कि इस बिखरे हुए रिश्ते को संवारने का प्रयास किया आपने और संवारा। हम धन्यवाद देते हैं ज्योति सिंह को भी, pawansingh को भी, कि बहुत कुछ बातें हुई लेकिन अंततः आप दोनों एक साथ रहने का फैसला किया। और ज्योति जी से भी मेरी विनम्र रिक्वेस्ट है, और चूँकि वो भाभी माँ हैं तो हम उनके छोटे देवर हैं, इस नाते हम डांट भी सकते हैं उनको।
बिल्कुल।
हम डांटते हुए हम बोल रहे हैं कि आइंदा कभी भी, आइंदा कभी भी pawansingh पे शक मत कीजिएगा। ये आपके पति हैं और पति हैं तो ये कोई नॉर्मल इंसान नहीं है। आप किसी नॉर्मल इंसान के पत्नी नहीं हैं, आप एक सुपरस्टार की पत्नी हैं। तो आप जितना एक कॉमन वुमेन जितना अपने हस्बैंड से समय ले लेती हैं, उतना समय आपको नहीं दे सकते, क्योंकि इनको पब्लिक ने बनाया है और पब्लिक के लिए इनको समय निकालना पड़ता है।
बिल्कुल।
और ठीक मैं पवन जी को भी एक छोटे भाई के तौर पे मैं प्यार पूर्वक मैं डांट करके भी मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने ऐसा भविष्य में किया तो इस बार हम माफ़ नहीं करेंगे। आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि आप एक नॉर्मल इंसान नहीं हैं। आपकी एक एक गलती आपके जीवन को बहुत नुकसान पहुंचा सकती है, आपके करियर को नुकसान पहुंचा सकती है, आपके मान सम्मान पे ठेस पहुंचा सकती है।
हम्म।
इसलिए आप दोनों बढ़िया से रहिए, खूब बढ़िया से रहिए और भगवान करे कि
क्या pawansingh को अब जल्द पिता बनने की तैयारी करनी चाहिए?
हम तो यही कामना करेंगे ईश्वर से, हम ईश्वर से यही कामना करेंगे कि बहुत जल्द हमारा भतीजा सामने आए और भतीजे का जो जन्म हो उस खुशी में हम भी शामिल हों, हम भी उस खुशी में केक काटे, मिठाइयाँ बांटें।
वाह क्या।